सर्वेभ्यो नमो नमः। भवतां सर्वेषां स्वागतं वर्तते। आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube परिवार GYAN KI RAJDHANI में। मित्रों, आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे शिक्षा शास्त्री की प्रवेश परीक्षा के विषय में, जो कि इस वर्ष 2023 में आयोजित होगी। इसके विषय में हम इस वीडियो में इसके लिए प्रवेश योग्यता क्या है और इसमें क्या कोई Age limit निर्धारित है, इन दोनों विषयों को लेकर राष्ट्रीय संस्कृत संस्थान एवं श्री लाल बहादुर शास्त्री राष्ट्रीय संस्कृत विश्वविद्यालय, इन दोनों विश्वविद्यालयों के विषय में बात करेंगे। चलिए आगे बढ़ते हैं, वीडियो को प्रारंभ करते हैं। अगर आपको शिक्षा शास्त्री या फिर संस्कृत से BED करना है तो यह वीडियो आपके लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है, इसलिए इस वीडियो को पूर्ण तक जरूर देखें एवं अपने सभी मित्रों को अवश्य प्रेषित करें। जैसा कि मित्रों, आप सभी को ज्ञात होगा कि सन 2022 से सभी केंद्रीय विश्वविद्यालयों का प्रवेश परीक्षा एनटीए द्वारा ली जा रही है, जो कि सेंट्रल यूनिवर्सिटी एंट्रेंस टेस्ट, इसके माध्यम से एनटीए नेशनल टेस्टिंग एजेंसी, जो कि ऑल इंडिया की नेशनल परीक्षा लेने वाली एक एजेंसी है, जो ले रही है इस वर्ष से 2022 से। इस वर्ष भी यही एग्ज़ाम लेगी, जिसका निर्धारण इसने एक ट्वीट के माध्यम से किया है। तो बात करते हैं आगे, इसमें जो योग्यता रहेगी वह क्या होने वाली है। शिक्षा शास्त्री BED प्रवेश परीक्षा 2022। और दोस्तों, यह नोटिफिकेशन 2022 का है, अभी 2023 का नोटिफिकेशन नहीं आया है। वह भी इस मह-, इस माह फरवरी अंतिम सप्ताह से लेकर मार्च तक आ जाएगा। तो यह इसी के अनुसार नियम लगभग रहेंगे, जो कुछ चेंज होगा तो आपको, अ, नोटिफिकेशन आने के बाद वीडियो के माध्यम से बता दिया जाएगा। तो हम इस वीडियो में योग्यता के विषय में ही केवल बात करेंगे। अगर आपको बाकी और वीडियो syllabus इत्यादि चाहिए तो आप हमारे इस चैनल से बने रहें। यहाँ पे आपको शिक्षा शास्त्र से संबंधित सभी वीडियोस प्राप्त होंगे। योग्यता देखिए, शिक्षा शास्त्री BED में प्रवेश के लिए योग्यता किसी मान्यता प्राप्त विश्वविद्यालय से शास्त्री या बीए अथवा आचार्य एमए संस्कृत या तत्समकक्ष परीक्षा में न्यूनतम 50% प्राप्तांक सहित उत्तीर्णता या समकक्ष ग्रेड। आपको किसी भी विश्वविद्यालय से शास्त्री या फिर बीए होना है, जिसमें आपके 50% मार्क्स होने चाहिए। अर्हता परीक्षा में प्रविष्ट छात्र छात्रा भी आवेदन कर सकते हैं। इसमें आप सभी लोग आवेदन कर सकते हैं जिसके, जिसके पास बीए है और प्लस जिसका आचार्य हो चुका है या कर रहे हैं।
केंद्र सरकार के नियमानुसार अनुसूचित जनजाति, जाति, ओबीसी अन्यथा सक्षम अभ्यर्थियों के लिए अन्य शर्त सहित उपयुक्त परीक्षा में 45% अंक अनिवार्य है। अगर आप अनुसूचित जनजाति एवं ओबीसी इत्यादि से आते हैं जहाँ पर आपको आरक्षण प्राप्त है, वहाँ आपको 45% अंक ही अनिवार्य है। अगर आप जनरल से आते हैं तो आपके पास 50% अंक के साथ आपका बीए या फिर शास्त्री होना चाहिए, और अगर आप आरक्षण अगर आपको आरक्षण मिलता है तो आपके 45% अंक हैं, तो तब भी आप इस परीक्षा के लिए अर्ह हैं। प्रवेश केंद्र प्रवेश के समय आवेदन के साथ अर्हता परीक्षा में उत्तीर्ण होने के प्रमाण संलग्न होने चाहिए। यदि परीक्षा फल घोषित न हुआ हो तो प्रवेश के समय साक्षात अथवा गोपनीय परिणाम से संबंधित प्रमाण पत्र जमा करने पर ही प्रवेश दिया जाएगा, अन्यथा प्रवेश की अर्हता निरस्त हो जाएगी। अगर दोस्तों आपके पास उसके जो प्रमाण पत्र हैं, अगर आप अभी फाइनल ईयर में हैं, जैसे आपका बीए फाइनल ईयर या फिर शास्त्री फाइनल ईयर चल रहा है, तो आप इसका फॉर्म भर सकते हैं। जो आपकी मार्कशीट होगी उसको आपने जब वहाँ पे आप प्रवेश लेंगे तब आपने वहाँ पे जमा करना होगा। अगर आप ऐसा नहीं कर सकते हैं करते हैं तो आपकी अर्हता निरस्त हो जाएगी। दोस्तों अब इसमें जो हमने योग्यता देखी, इसमें केवल यही योग्यता दी है ओनली, आपको आपके पास कितने मार्क्स होने चाहिए और आपको कहाँ पर कितनी छूट मिलेगी, सिर्फ चार ही दी है। तो इन्होंने यहाँ पर एज की कोई भी बात नहीं की है, जो कि देखें तो हम एज की अगर बात की होती तो हम कह सकते हैं कि यहाँ पे कोई एज अनिवार्य है या नहीं है। इसलिए राष्ट्रीय संस्कृत संस्थान में कोई भी एज आपके लिए अलाउ नहीं है। आपके पास बीए या फिर शास्त्री फाइनल होना चाहिए, आप वहाँ पे BED कर सकते हैं वहाँ से। अगर आपके पास यह दोनों शास्त्री या फिर आपके पास यूजी की डिग्री है तो आप राष्ट्रीय संस्कृत संस्थान से BED करने के लिए वो अनिवार्य है, आप मतलब योग्य, उसके लिए योग्य हैं, आप कर सकते हैं, आप वहाँ की तैयारी कीजिए। अब आगे बात करते हैं हम लाल बहादुर शास्त्री राष्ट्रीय संस्कृत विश्वविद्यालय की शिक्षा शास्त्री प्रवेश परीक्षायै शैक्षिक योग्यता। शिक्षा शास्त्री परीक्षायां प्रवेशार्थम अभ्यर्थी tenth plus two plus three शिक्षा प्रणालीम् अनुसृत्य शास्त्री परीक्षायाम् अथवा वर्षत्रयेपि संस्कृत मुख्य विषयकं बीए परीक्षायाम् आचार्य एमए संस्कृते इति परीक्षायां तत्समकक्ष परीक्षायां वा न्यूनातिन्यूने पञ्चाशत् प्रतिशताङ्कैः उत्तीर्णः स्यात्।
यहाँ पे भी वही नियम है, आपके पास बीए होना चाहिए या फिर संस्कृत से शास्त्री होना चाहिए, या फिर अगर आप आचार्य या फिर एमए हैं तो आपके पास फिफ्टी परसेंट अंक आपके होने चाहिए, ठीक है। और उसके बाद कस्माचित् विश्वविद्यालयात् अथवा मान्यता प्राप्त परीक्षा संस्थातः न्यूनातिन्यून पचास पंचाशत् प्रतिशता अंकान् लब्ध्वा त्रिवर्षीय शास्त्रीय परीक्षायां बीए परीक्षायां संस्कृत संहितायाम् उत्तीर्णतया सह सेतु परीक्षायां विद्वन् मध्यमा आचार्य प्रथम वर्ष परीक्षायां एमए संस्कृते इति प्रथम वर्ष परीक्षायां वा उत्तीर्णता अपेक्षिता। इन सभी परीक्षाओं में आप उत्तीर्ण होना चाहिए, या आपके पास बीए होना चाहिए या फिर शास्त्री होना चाहिए, अगर या फिर आप एमए में होने चाहिए, एमए आप फर्स्ट ईयर में हो तो अभी आप इसको भर सकते हैं। आपके और फिफ्टी परसेंट अंक वहाँ पर आवश्यक होंगे। अनुसा अनुसूचित जनजाति नाम जनजाति नाम ओबीसी असमृद्ध श्रेणी अन्य सक्षम वर्गाणां छात्रेभ्यः उपरि निर्दिष्ट अर्हतायां पाँच परसेंट अंकानां स्वातंत्र्यं देयम्। यानी कि अगर आपको आरक्षण प्राप्त है तो आप फोर्टी फाइव परसेंट मतलब आपके पास पैंतालीस परसेंट अंक अंक हैं तो तभी आप इसका फॉर्म भर सकते हैं। योग्यता परीक्षायाः परिणामः प्रवेशकाले एव समर्पणीयः। यदि केषाञ्चन परीक्षा परिणामः प्रत प्रतीक्षितः ते अस्थायी इति रूपेण दत्तप्रवेशाः भवन्ति। अभ्यर्थिनां स्वकीय पूर्ण परीक्षा परिणामः इकतीस दस दो हज़ार बाईस पर्यन्तम् अनिवार्य रूपेण संबंधित विभागाय समर्पयेत्, नो चेत् तेषां प्रवेशो निरस्त इति गण्यते। दोस्तों यह 2022 का नियम था, यह भी आप लोग के लिए लागू नहीं होगा, क्योंकि जिस समय यह इन लोगों ने एग्ज़ाम दिया होगा उस समय जब तक कि इनको डेट दी थी तब तक इन्होंने डॉक्यूमेंट इत्यादि जमा करने होंगे। तो अब अगला जो हमारे लिए मुख्य है उसको हम देख लेते हैं, वो है एज के विषय में, जो कि आप अधिकतर लोगों का यह प्रश्न था कि क्या एज अलाउ है या नहीं है। शिक्षा शास्त्री पाठ्यक्रम प्रवेशार्थम एक दस बाईस दिनांक यावत् अभ्यर्थी न्यूनातिन्यूनः विंशति वर्षीयः स्यात्। अस्मिन् विषये न किमपि शैथिल्यम् अनुमन्यते। यह देखिए बहुत ही महत्वपूर्ण है। देखिए अगर आप एलबीएस की तैयारी कर रहे हैं तो वहाँ पे आपको 20 साल आवश्यक हो जाता है, 20 साल आवश्यक। जब आपका फॉर्म आएगा, यानी कि अब आपका फरवरी मार्च में फॉर्म आता है तो तब तक आपके 20 साल होने चाहिए। अगर तब तक नहीं भी तो वो होंगे, जैसे जब आपका एडमिशन हो जाएगा तब तक आपके 20 साल पूर्ण होने चाहिए। बाकी जब इसका नोटिफिकेशन आएगा उसके बाद आप क्लियर हो जाएंगे कि एज वहाँ पे क्लियर है, कितनी मांगी जा रही है और कब से मांगी जा रही है। इसके अनुसार अभी हम नहीं कह सकते हैं, इसमें इसके अनुसार हम यह कह सकते हैं कि 20 साल आपके पास होना चाहिए। तो केवल लाल बहादुर शास्त्री में है, बल्कि राष्ट्रीय संस्कृत संस्थान में यह नहीं, यह उपलब्ध नहीं है इस वर्ष से। पहले वहाँ पे भी आपकी एज देखी जाती थी, पर जब इस वर्ष वहाँ पे एज नहीं देखी गई है, एज के अनुसार नहीं लिया गया है, केवल आपके पास बीए होना चाहिए। दोस्तों, इसी तरह की वीडियोस के लिए आप हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं एवं अपने सभी मित्रों को शेयर करें, जिससे कि सभी को यह आवश्यक जानकारी प्राप्त हो। तो मित्रों, इस वीडियो को आप अपने सभी मित्रों को शेयर करें। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, जय तु संस्कृतम, जय तु भारतम।